आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का जन्म सन 1864 ईस्वी में जिला रायबरेली के दौलतपुर नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता Pandit Ram Sahay Dubey East India Company की सेना में नौकर थे। घरेलू परिस्थितियों के कारण आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी की पढ़ाई ठीक नहीं हो सकी। इन्होंने स्वाध्याय से ही संस्कृत, बंगला, मराठी, उर्दू तथा गुजराती का अच्छा ज्ञान प्राप्त किया। मैट्रिक तक शिक्षा प्राप्त कर आचार्य द्विवेदी ने रेलवे में नौकरी कर ली थी। एक बार एक उच्च अधिकारी से विवाद हो जाने के कारण इन्होंने अपनी नौकरी से त्यागपत्र दे दिया और साहित्य साधना में लग गए। आचार्य द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन किया। इस पत्रिका के माध्यम से इन्होंने Hindi साहित्य की अपूर्व सेवा की। Hindi साहित्य सम्मेलन ने इनको साहित्य वाचस्पति की उपाधि से सम्मानित किया। सन 1938 ईस्वी में इनका स्वर्गवास हुआ। द्विवेदी जी ने भाषा को व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध एवं परिष्कृत बनाया। इन्होंने Hindi साहित्य में एक नए युग का सूत्रपात किया। ये एक कवि, गद्य लेखक और संपादक के रूप में हमारे सामने आते हैं। इन्होंने अनुवाद कार्य भी किया। द्विवेदी जी की प्रमुख मौलिक रचनाएँ निम्नलिखित हैं। अद्भुत आलाप, विचार विमर्श, रसज्ञ रंजन, साहित्य सीकर, कालिदास की निरंकुशता, कालिदास और उनकी कविता, Hindi भाषा की उत्पत्ति, अतीत स्मृति आदि। उनके प्रमुख अनुदित ग्रंथ निम्नलिखित हैं। रघुवंश, कुमार संभव, शिक्षा और स्वाधीनता आदि। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने जिस भाषा को अपनाया वह ना तो संस्कृत शब्दों से लदी हुई है और ना उसमें विदेशी शब्दों की भरमार है। उन्होंने सरल और प्रचलित भाषा को ही अपनाया। आधुनिक Hindi साहित्य के निर्माता के रूप में उन्हें सदैव याद रखा जाएगा। धन्यवाद।